टॉक्यो ओलंपिक में पहलवान रवी धाया ने 57 किलोग्राम वेट कटेगरी के सेमी फाइनल में कजाकिस्तान के नूरिस लाम सनैवेक को पठकनी देते हुए भारत का चौथा मैडल पक्का कर दिया अब रवी धाया का ये फाइनल गुरुवार को होगा जहां रवी गोल्ड या सिल्वर के लिए दाव लगाएंगे आपको बता दें कि सेमी फाइनल में रवी एक समय आठ पॉइंट से पीछे चल रहे थे उस वक्त हर किसी को लग रहा था कि भारत के हाथ से ये भी मैडल छूट रहा है लेकिन मैच में एक मिनट बाकी रहते रवी ने कजाक पहलवान को चित कर मुकावले से बाहर कर दिया अलाकि रवी को विक्टरी बाईफॉल रूल से विजेता करार दिया गया आईए अब आपको बताते हैं कि दरअसल ये विक्टरी बाईफॉल रूल क्या होता है जब कोई पहलवान परतिधनद्य को चित कर उसके दोनों कंधे मैच से लगा देता है तो उसे विक्ट्री बाइफॉल कहते हैं उलम्पिक इस्तर पर खासकर सेमी फाइनल में ऐसी जीत दुरलब होती है मैच के दौरान जब रवी ने नूर इसलाम को चित किया उस समय वे साथ नौ से पीछे चल रहे थे उनकी जीत के बाद भी अधिकारिक स्कोर साथ नो ही रहा लेकिन परतिदोंदी को चित करने से उन्हें विक्ट्री बाइफॉल रूल के तहत ततकाल जीत दे दी गई आपको बता दें कि रवी दया ने प्री क्वाटर फाइनल और क्वाटर फाइनल अपनी बाउट टेक्निकल सुप्रियरिटी के आधार पर जीती कुष्टी में अगर पहलवान परतिदोंदी पर 10 पॉइंट की बढ़त हासिल कर लेता है तो उसे टेक्निकल सुप्रियरिटी के आधार पर ततकाल जीत मिल जाती है रवी ने प्री क्वाटर फाइनल में कॉलंबिया के आसकर को 13-2 से हराया वहीं क्वाटर फाइनल में उन्होंने बुलगारिया के जियोर जी को 14-4 से मात दी थी बेरहाल रवी ने बुद्बार को 57 किलोग्राम वेट काटेगरी के सेमी फाइनल में जीत हासिल कर भारत का चौथा मैडल पक्का कर दिया है झाल कर दो चौब पक्राइनल में जीत हरा जीत हाँ